नहीं, सबसे बड़ी चीज़ हमारे नेता तेजस्वी यादव ने पहले ही कहा था कि विपक्षी को डराने के लिए CBI और ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है और CBI और ईडी से कोई डरने वाला नहीं है। ये सारे लोग एकजुट हैं और देश में और विपक्षी एकता मजबूत होगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं असीम खान। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के घर पर CBI की छापेमारी के बाद अब कहीं ना कहीं बिहार की सियासत भी गर्म हो चुकी है। राजद के विधायक bhai virendra ने कहा कि यह बात का अंदेशा तो पहले ही था, जिस तरीके से पूरे देश में विपक्षी खेमा एकजुट हो रहा है, अब केंद्र सरकार सरकारी एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है, विपक्ष को डराने की कोशिश की जा रही है, मगर विपक्ष डरने वाला नहीं है। तेजस्वी यादव ने पहले भी कहा था, क्या कुछ तेजस्वी यादव ने पहले कहा था, तमाम वो बातें bhai virendra बता रहे हैं। सबसे पहले आप वो सुनिए।
ये मेरे बड़े भाई हैं और आज से रिश्ता नहीं थे था, जब ये पढ़ते थे तभी से रिश्ता है, इसलिए बधाई देना मेरा कर्तव्य बनता है। फोन पर दे दिए थे, व्यक्तिगत रूप से भी मिलने आए थे, बधाई देना।
bhai virendra जी, आपके भाई पर भी कई सवाल उठ रहे हैं, यानी कि मंत्री जी पर।
कोई सवाल नहीं, ये सब बेबुनियाद है और ये बीएन कॉलेज के प्रोफेसर रहे हैं, अभी रिटायर किए हैं, इसलिए ये तेज तरार लोग हैं और कोई क्या बोलता है उस पर ध्यान हम लोग नहीं देते हैं।
सुशील मोदी जी बाहुबली बता रहे, कह रहे हैं कि नाम सुनते ही जनता डर जाती है।
अरे सवाल सवाल है कि सुशील मोदी का काम ही यही है, वो बेरोजगार हो गए हैं, इसलिए इस तरह का बयान देते रहते हैं।
अच्छा bhai virendra जी, जो दिल्ली में मनीष सिसोदिया के घर पर CBI की रेड चल रही है, तो क्या एक विपक्ष खेमे को डराने की कोशिश की जा रही है?
नहीं, सबसे बड़ी चीज़ हमारे नेता तेजस्वी यादव ने पहले ही कहा था कि विपक्षी को डराने के लिए CBI और ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो इस्तेमाल जारी रह, रहेगा। लेकिन मैंने पहले आप लोग के माध्यम से कहा था कि देश के हर समाजवादियों को और विपक्षी को एक मंच पर आना चाहिए ताकि इन फासिस्टवादी शक्तियों से लड़ा जा सके, जिससे देश में महंगाई है, बेरोजगार लोग हैं। दो करोड़ हर साल नौकरी देने का वादा किया था, आठ साल हो गया, सोलह करोड़ बकाया है और एक भी लोगों को रोजगार नहीं मिला। ये लोग क्या बात करेंगे? ये केवल झूठमूठ का माने बोलते रहते हैं, ये बोलने की आदत है। हमारे आदरणीय लालू प्रसाद यादव ने कहा कि बड़का झूठा आदमी है ये।
अच्छा लालू,
RJD में तिरासी परसेंट दागी की बात कर रहा है।
अरे ये सब बात उनके जिम्मे और कोई काम है क्या? ये बात अनर्गल बात बोलते हैं, कहीं किसी पर कोई साबित नहीं होगा, ये सब बे, बेबुनियाद बातें हैं।
अच्छा तेजस्वी यादव जी जिस तरीके से पूरे देश की विपक्षी दलों को एक करने की कोशिश कर रहे थे, तो अब जो CBI और ईडी के द्वारा चला है, ये क्या ठीक कर?
उससे और मजबूत हम लोग होंगे और CBI और ईडी से कोई डरने वाला नहीं है।
एक ए, ए, ए,
ये सारे लोग एकजुट हैं और देश में और विपक्षी एकता मजबूत होगी।
एक एक सवाल आओ bhai virendra जी कि कार्तिक कुमार पर जो आरोप लगा है,
ये सब बेबुनियाद है, सब बेबुनियाद है, मनगढ़ंत है।
आप अब अब कांग्रेस और सीपीआई आपके जो समर्थक वो भी हटाने की मांग कर रहे हैं।
अरे भाई, अरे भाई, नहीं नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये सब बेबुनियाद है और मनगढ़ंत ये सब बात है।
तो आपने सुना, तेजस्वी यादव ने पहले ही कह दिया था कि सीबीआई, ईडी ये तमाम जो सरकारी एजेंसियां हैं उनका दुरुपयोग किया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा और कहीं ना कहीं विपक्षी खेमे को डराने की कोशिश, तमाम विपक्षी दलों को डराने की कोशिश की जा रही है और यह कोशिश नाकाम होगा क्योंकि विपक्ष अब डरने वाला नहीं, एकजुट है और एक साथ है। खैर, मनीष सिसोदिया के घर पर सीबीआई की छापेमारी चल रही है और लगातार मनीष सिसोदिया ट्वीट कर रहे हैं और कहते नजर आ रहे हैं कि शिक्षा व्यवस्था और स्वास्थ्य व्यवस्था जिस तरीके से दिल्ली में सुधरी है, जिसको लेकर केंद्र सरकार अब नहीं चाहती कि देश का शिक्षा और स्वास्थ्य व्यवस्था अच्छा हो। Live Cities के साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।